हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं सुफियान टेकनोलजी तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन्फिनिक्स S5 प्रो के स्पेसिविकेशन इसके प्राइज और अवैलेबिलिटी के बारे में तो दोस्तों पूरी वीडियो क सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों यहां पर आपको 6.53 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिलेगा अगर दोस्तों हम लोग डिस्प्ले टाइप की बात करें तो IPS LCD आपको देखने को मिलेगा यहा तो 91% यहाँ पर आपको screen देखने को मिलेगा तो दोस्तों अगर हम लोग बात कर ले screen resolution के बारे में तो 1080 x 2220 pixels देखने को मिलेंगे और इनका expect ratio होगा 90.5.9 और दोस्तों यहाँ पर आपको completely bezel-less display देखने को मिलेगा जैसा कि आप जानते हैं Infinix S5 Pro में आपको pop-up camera देखने को मिलेगा जो इस phone की main highlighting feature है और दोस्तों अगर android version की बात करें तो यहाँ पर android version 10 आपको out of the box देखने को मिलेगा और दोस्तों यहाँ पर hybrid sim slot देखने को नहीं मिलता हम लोगों को यहाँ पर आपको दोनों ही nano sim का support मिलेगा तो दोस्तों अगर हम लोग बात करने इसकी battery के बारे में तो यहाँ पर आपको 4000 mAh का बहुत बड़ी battery देखने को मिलेगा और दोस्तों अगर pop-up camera के बात करने तो यहाँ पर आपको 16 Megapixel का pop-up camera देखने को मिलेगा और दोस्तों अगर back side की बात करें बहुत ठीक ठाक है अगर इसकी architecture की बात करें प्रोसेसर की तो 64-bit का आईए और graphics आपको PowerVR GE8320 का मिल जाता है जो दोस्तों आपको ठीक ठाक gaming करवा देगा medium settings पे लेकिन अगर high settings में आप जाएंगे तो आपको थोड़ा दोस्तों lag और stutter दिखने को मिलेगा कोई भी game में अगर बात करने तो लेकिन personally PUBG आप medium settings पे खेल सकते हैं और दोस्तों इस processor की और बात करें दोस्तों ये octa core based processor है 2.3 GHz पे clocked है और cortex A53 का इस पे architecture है तो दोस्तों ये कुछ basic feature में आपको बता दिया और दोस्तों अगर pricing की बात किया जाए तो 9999 यानि कि दोस्तों ये phone आपको 10,000 में देखने को मिलेगा तो दोस्तों आज इसका launch date है और आज ही ये phone launch हो जाएगा I think हो भी चुका होगा ये और दोस्तों अगर image resolution की बात की जाए तो 8,000 x 6,000 pixels आपको देखने को मिलेगे और flash की बात करें तो dual LED flash आपको देखने को मिलेगा और aperture की बात किया जाए तो f1.79 का aperture आपको देखने को मिलेगा और दोस्तों अगर हम लोग cameras की shooting modes के बारे में बात करें तो continuously shooting, high dynamic range mode, HDR, camera features, digital zoom, auto flash, phase reduction, touch to focus और दोस्तों आप यहापर full HD में 30 fps पे video record कर सकते हैं और दोस्तों front camera से आप HD में 720p में video recording कर सकते हैं 60 fps पे और अगर दोस्तों front camera के बाद अगर back camera की बात करें तो आपर आपको अच्छर 2.0 देखने को मिलेगा और दोस्तों जो screen flash रहेगी आपको मिलेगा ही मिलेगा front में यानि कि screen पूरा flash का का काम करेगा उच टाइप का ही है और अगर दोस्तों USB connectivity की बात की जाए तो यहापर आपको micro USB 2.0 देखने को मिलेगा यानि कि दोस्तो proximity sensor, exclamator, compass, gyroscope सारे ही important sensor आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों बात कर लेते हैं यह phone आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको pop-up camera वाला phone चाहिए तो दोस्तों यह सबसे best phone है यह bezel display के साथ आता है पहले बात तो उसका screen to body ratio बह आदेगे तो आपको Realme 6 Helio G90T के साथ मिल सकता है नहीं तो दोस्तों Redmi Note 8 भी आप ले सकते हैं लेकिन आपको especially अगर आपको pop-up camera phone चाहिए तो यह phone best है आप इस phone के साथ जाए लेकिन दोस्तों इसके जिगे पर आप Honor का phone मत ले लेजेगा क्योंकि उसका processor इससे भी घटिया है यानि कि यह दोस्तों एक basic सा phone है आपको decent performance दे देता है तो इस phone के साथ definitely जाए आपके लिए बिल्कुल सही है अगर आप थोड़ी मूरी gaming कर लेते हैं बलकि अच्छी gaming करवा देगा आपको और दोस्तों आप normal user है तो आप इसके साथ जाए आपको 4000 मच का battery भी मिल जा रहा है और RAM variants की इसके भी बहुत अच्छे है 4GB, 6GB बहुत अच्छे अच्छे RAM variants भी यह निकाले अपने phone के साथ तो दोस्तों आप मुझे नीचे comment करके बताए कि आप ये phone को purchase करेंगे कि नहीं करेंगे और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया ना यार तो वीडियो को like ज करेंगे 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 हैं